हेलो व्यूवर्स, मैं डॉक्टर पूजा मलिक आज की वीडियो में एक ऐसे क्रांतिकारी डिवाइस के विषय में बताऊंगी जिसका शायद ही आपने कभी नाम सुना हो, यहाँ तक कि आपके किसी रिलेटिव ने या किसी फ्रेंड ने भी इसका नाम नहीं सुना होगा। इस डिवाइस में बहुत सारे स्ट्रॉन्ग टेराहर्ट्ज टेक्निक का उपयोग किया जाता है। यही टेराहर्ट्ज टेक्निक अब मॉडर्न विज्ञान की देन है, जो लोगों के जीवन में बहुत भारी बदलाव लाएगी। तो आइए जानते हैं इस डिवाइस का नाम। इस डिवाइस को कहते हैं आई टेरा केयर डिवाइस। ये जो डिवाइस है लोगों के जीवन में बहुत जल्दी बहुत बड़ा परिवर्तन लाने वाला है, पूरा जीवन शैली ही बदल देगा। यह विश्व की 10 उन्नत टेक्निक्स में से एक है और इस डिवाइस को चाइना ने एक हेल्थ डिवाइस के रूप में विकसित कर लिया है। इसका सारा research Beijing Institute of Science and Technology के द्वारा किया गया है। आपने महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन का तो नाम सुना ही होगा। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने भविष्यवाणी की थी कि चिकित्सा का भविष्य अब फ्रीक्वेंसी बेस्ड होगा आने वाले भविष्य में। अब ये सब सच हो गई है। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने जो भविष्यवाणी की है उसे हम आज चरितार्थ होते हुए देख रहे हैं। अब ये फ्रीक्वेंसी बेस्ड जो डिवाइस हमारे सामने आया है ये इसका प्रत्यक्ष प्रमाण है। यह जो यंत्र है ये हीट और फ्रीक्वेंसी दोनों उत्पन्न करता है। अब हम कह सकते हैं कि चिकित्सा का भविष्य यही है जो फ्रीक्वेंसी पर आधारित होगा। आइए अब हम जानते हैं कि टेराहर्ट्ज टेक्नोलॉजी है क्या, टेराहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है क्या। यह माइक्रोवेव और इंफ्रारेड वेव के बीच में एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बैंड है जिसमें 30 माइक्रोमीटर से लेकर 3000 माइक्रोमीटर की तीव्रता की फ्रीक्वेंसी होती है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारा शरीर कोशिकाओं से निर्मित होता है और ये कोशिकाएं एक विशेष फ्रीक्वेंसी पैदा करती हैं। जब भी हमारी कोशिकाओं में इन फ्रीक्वेंसी में कोई डिस्टर्बेंस आता है तभी हमारे शरीर में विकार उत्पन्न होता है। तो ये डिवाइस क्या करता है, हमारी जो कोशिकाएं हैं उनकी फ्रीक्वेंसी को ये मेंटेन करता है ताकि हम बीमार ना हों। हमारी कोशिकाओं में जो तीव्रता फ्रीक्वेंसी होती है वो 2 टेराहर्ट्ज से लेकर 17 टेराहर्ट्ज के मध्य होती है और यह जो डिवाइस है ठीक हमारे शरीर की कोशिकाओं की भांति सेम प्रकार की फ्रीक्वेंसीज को जनरेट करता है। इस डिवाइस की सहायता से हम कम समय में विभिन्न तीव्रता की फ्रीक्वेंसीज उत्पन्न कर सकते हैं। ये जो डिवाइस बनाया गया है ये चाइनीज और जो पश्चिमी साइटोलॉजी डिपार्टमेंट है, उसकी जो टेक्नोलॉजी है, उसके मिक्सचर से इस टेक्निक को डेवलप किया गया है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि यह जो है स्वास्थ्य, विज्ञान, सैन्य, संचार एवं कृषि को बदलने के लिए विश्व की 10 सर्वोत्तम टेक्नोलॉजी में से एक टेक्नोलॉजी है। टेराहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी तीन किलोमीटर से लेकर 30 माइक्रोन के बीच में होती है और यही फ्रीक्वेंसीज हम ट्रीटमेंट के लिए यूज करते हैं। अब मैं बात करूंगी टेरा फ्रीक्वेंसीज के जो पांच इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं उनके विषय में। तो सबसे पहला जो फीचर है वो है सुरक्षा। हर किसी के मन में ये प्रश्न उठता है कि भाई ये जो डिवाइस है वो सुरक्षित है या नहीं है। मैं आपको बता दूं, ये जो डिवाइस है पूर्ण रूपेण प्रमाणित है और पेटेंट है। इस डिवाइस को Chinese Academy of Science and Technology और सिनोकैम द्वारा पेटेंट कराया गया है। इस डिवाइस को बिना किसी परेशानी के किसी भी आयु के व्यक्ति या बच्चों पर उपयोग किया जा सकता है, तो हम कह सकते हैं ये पूरी तरह से सुरक्षित है। आइए अब हम बात करते हैं दूसरे मुख्य गुण की। सेकंड पॉइंट आता है आपका पेनिट्रेशन। टेराकोर डिवाइस हमारे शरीर में 30 सेंटीमीटर तक पेनिट्रेट कर सकता है। इसका अर्थ यह है कि ये 30 सेंटीमीटर गहराई में हमारे सेल्स पर फ्रीक्वेंसीज को भेज सकता है ताकि पर्टिकुलर जगह पर ट्रीटमेंट किया जा सके। और इस प्रकार से यह हमारी बोन मैरो, छोटी ब्लड वेसल्स में भी आसानी से पेनिट्रेट कर सकता है। यह डिवाइस शरीर में रक्त संचार को भी दुरुस्त करता है। अब हम बात करेंगे तीसरे इंपॉर्टेंट गुण गुण की, जिसको हम आइडेंटिफिकेशन कहते हैं। आइडेंटिफिकेशन का मतलब पता लगाना, जानकारी हासिल करना। ये जो डिवाइस है हमारे शरीर में स्वस्थ सेल को आइडेंटिफाई करता है और जो अस्वस्थ सेल हैं, जो अनहेल्दी सेल्स हैं या कोशिकाएं हैं, उन कोशिकाओं को बॉडी से बाहर निकालने का काम करता है। इसके साथ साथ ये नवीन कोशिकाओं के निर्माण को भी बढ़ाता है और जो डैमेज्ड हो रही हैं जो कोशिकाएं, उनको भी ये रिपेयर करता है ताकि वो फिर से अपना काम प्रॉपर तरीके से कर पाएं। अब हम बात करते हैं अगले गुण की, एक्टिवेशन, सक्रियण। अर्थात यह जो डिवाइस है ये एक तो शरीर के तापमान को मेंटेन करता है और हमारी बॉडी में जो कोशिकाएं कमजोर तथा निष्क्रिय हो जाती हैं उनको ये एक्टिव करता है और साथ में जो हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली है उसको भी ये स्ट्रॉन्ग करता है।
इसका पांचवा जो मुख्य गुण है वो ये है, ये यूजर फ्रेंडली है। इसे यूज करना बेहद ही सरल है। इसमें किसी प्रोफेशनल स्किल की कोई आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि इसे कोई भी ऑपरेट कर सकता है। क्योंकि ये टेरा बेस्ड डिवाइस है तो आसानी से इसको ऑपरेट किया जा सकता है। इस डिवाइस का प्रयोग रोगों वाले स्थान पर डायरेक्टली हमें यूज करना होता है और इसमें कोई विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं होती है। ये बेहद ही सरल तरीके से उपयोग में लाया जा सकता है। टेरा डिवाइस कैसे काम करता है? टेरा डिवाइस निष्क्रिय कोशिकाओं को सक्रिय करता है, ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है और शरीर की जो एक्स्ट्रा नमी होती है उसको भी समाप्त करता है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हमारा शरीर 70% जल से बना हुआ है। कई बार हमारे बॉडी के अंदर इस पानी की अधिकता हो जाती है, प्रतिशतता अधिक हो जाती है, जिसके कारण हमारे अंगों में सूजन आनी शुरू हो जाती है। तो उस सूजन को भी ये टेरा डिवाइस काफ़ी हद तक कम कर देता है। मेटाबॉलिक रेट को बढ़ाता है। यदि हमारा मेटाबॉलिक रेट तीव्र गति से काम करेगा तो हम बहुत ज़्यादा यंग और एनर्जेटिक फील करते हैं। लेथार्जीनेस हमारी बहुत ज़्यादा पीछे पिछड़ जाती है अगर हम इस डिवाइस का उपयोग करते हैं। तो मेटाबॉलिक रेट अगर आपका अच्छा है तो आपका हार्ट, किडनी, लीवर बहुत अच्छे से फंक्शन करते हैं, जिससे आपकी बॉडी की जो प्रणाली है वो सुचारू रूप से कार्यरत रहती है। इसके अतिरिक्त शरीर का जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स है उसको भी ये सक्रिय करता है। हमारे शरीर के अंदर बहुत सारी एंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं जो हमारे अंगों पर डायरेक्टली काम करती हैं। अगर ये काम करना कम कर देती हैं तो हमारे अंगों पर इसका बेहद खराब प्रभाव पड़ता है, जिसकी वजह से हम बीमारी की चपेट में आ जाते हैं। तो यह डिवाइस इन एंडोक्राइन ग्लैंड्स पर डायरेक्टली पेनिट्रेट करके काम करता है और उनको एक्टिव बनाता है। अब हम यहाँ बात करते हैं कि यह किस प्रकार के रोगियों के लिए उपयोगिता में आ सकता है। इसका उपयोग हृदय रोगी, किडनी रोगी, लीवर के रोगी और जो कैंसर के रोगी हैं या जिनको पैनक्रियाटिक डिसऑर्डर है, वहां इसका प्रयोग किया जा सकता है। और इसका उपयोग गर्दन और जो पीठ की जो समस्याएं हैं वहां भी इस डिवाइस का उपयोग किया जा सकता है। और इस डिवाइस के द्वारा जो उपचार किया जाएगा वो दिन में दो बार किया जाना चाहिए। अब इसमें मैं एक विशेष बात यहाँ मेंशन करना चाहूँगी कि थेरेपी के बाद में कभी भी कोई भी ठंडा पेय पदार्थ ना ले। थेरेपी के चार घंटे के बाद में नहाने का प्रक्रिया अवश्य दोहराएं, क्योंकि नहाने से बॉडी के अंदर जो टॉक्सिक सब्सटेंसेस हैं वो बाहर निकल जाते हैं। और वीडियो के अंत में अब मैं बताना चाहती हूँ कि जो टेरा कोर डिवाइस है ये तीन टेक्निक पर बेस्ड है। जो टेरा केयर की जो डिवाइस की जो टेक्निक्स हैं वो है number one terahertz technology, number two quantum technology and number three is optical quartz technology.
मुझे लगता है कि जो ज़्यादातर जानकारी थी टेराकोर डिवाइस के विषय में वो मैं आपको बता चुकी हूँ। अब इसके आगे की वीडियो मैं जल्दी ही बनाऊंगी। ट्रीटमेंट कैसे करते हैं उसके विषय में भी आगे आने वाले वीडियोस में मैं आपको जानकारी दूंगी। मुझे आशा है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अंत में स्वस्थ रहिए, मंगल रहिए, खुश रहिए। Thank you, have a nice day, bye bye.